आज हम देखेंगे रैखिक सममिति और घूर्णन सममिति से संबंधित कुछ और उदाहरण। राहुल और मनीषा नीचे दर्शाई आकृति पर चर्चा कर रहे थे। राहुल का मानना था कि इस आकृति में दो सममित रेखाएँ, यानी लाइंस ऑफ़ सिमेट्री है, एवं क्रम बारह की घूर्णन सममिति, यानी rotational symmetry है। लेकिन मनीषा का मानना था कि इस आकृति में छह सममित रेखाएँ हैं और क्रम छह की घूर्णन सममिति है। ज्ञात कीजिए, राहुल की समझ सही है या मनीषा की। यहाँ राहुल ने ज़रूर एक ऊर्ध्वाधर सममित रेखा, यानी वर्टिकल लाइन ऑफ़ सिमेट्री और एक क्षैतिज सममित रेखा, यानी हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ़ सिमेट्री खींची होगी और सोचा होगा कि आकृति में दो सममित रेखाएँ हैं। राहुल और सममित रेखाएँ खींचना भूल गया होगा। इसी तरह उसने सभी कोनों की गिनती की होगी जो बारह है और समझा होगा कि यहाँ बारह कोने हैं, इसलिए घूर्णन सममिति का क्रम भी बारह होगा। यह भी गलत समझ है। इसलिए हम कह सकते हैं कि राहुल की समझ गलत है। आपको याद होगा कि यदि आकृति को एक रेखा के अनुदिश मोड़ने पर आकृति के दो भाग परस्पर संपाती यानी कोइंसिडेंट हो जाएँ, तो आकृति में रैखिक सममिति होती है और वह रेखा एक सममित रेखा कहलाती है। इस तरह से इस आकृति में इस प्रकार से पहली, इस प्रकार से दूसरी, इस प्रकार से तीसरी, इस प्रकार से चौथी, इस प्रकार से पांचवी और इस प्रकार से छठी सममित रेखा खींच सकते हैं। इसमें हम और सममित रेखाएँ नहीं खींच सकते, इसलिए हम कह सकते हैं कि आकृति में छह सममित रेखाएँ हैं। घूर्णन सममिति की जाँच करने के लिए आकृति पर एक बिंदु दर्शाएँगे। ध्यान रहे, यह बिंदु आकृति का हिस्सा नहीं है। आपको यह भी याद होगा कि आकृति को घुमाने पर यदि वह पहले जैसी दिखती है तो आकृति में घूर्णन सममिति होती है। जिस कोण पर आकृति को घुमाने पर हमें घूर्णन सममिति दिखाई देती है, उस कोण को हम घूर्णन का कोण कहते हैं।
एक पूर्ण चक्कर में जितने घूर्णन के कोण होते हैं, उनकी गिनती को हम घूर्णन का क्रम कहते हैं। यहाँ इस आकृति में 60 degree 120 degree 180 degree 240 degree 300 degree 360 degree इत्यादि छह कोणों पर घुमाने के बाद हमें घूर्णन सममिति दिखाई देती है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस आकृति में क्रम छह की घूर्णन सममिति है। इससे अब हम कह सकते हैं कि मनीषा की समझ सही है। अगला उदाहरण, नीचे दी गई सारणी को पूरा कीजिए। अंग्रेज़ी वर्णमाला यानी इंग्लिश अल्फ़ाबेट के अक्षर सी के मध्य से जाती हुई एक क्षैतिज रेखा इसे दो भागों में बांटती है, जिससे ऊपरी आधा भाग और नीचे का आधा भाग एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब दिखाई देते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि यह एक सम्मित रेखा है। इस रेखा के अलावा और कोई भी सम्मित रेखा सी पर नहीं खींची जा सकती। इसलिए हम कह सकते हैं कि सी में सिर्फ़ एक सम्मित रेखा है।
इसी तरह हम सी को एक पूर्ण चक्कर के लिए घुमाएँ तो हम देखते हैं कि सिर्फ़ 360 डिग्री के घूर्णन पर सिर्फ़ एक बार हमें पहले जैसी स्थिति दिखाई देती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि सी में क्रम एक की घूर्णन सममिति है।
इसी तरह आप एन की पंक्ति स्वयं भरिए। अब तीसरी पंक्ति के इस आकार को देखिए। क्या इसमें हम कोई सम्मित रेखा खींच सकते हैं? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। इसमें एक भी सम्मित रेखा नहीं खींची जा सकती। इसलिए इस आकृति में सम्मित रेखाओं की संख्या शून्य है। इसी तरह इस आकृति को अगर हम 120 डिग्री के कोण पर 240 डिग्री के कोण पर और 360 डिग्री के कोण पर घुमाते हैं तो हमें पहले जैसी ही आकृति प्राप्त होती है। चूँकि एक पूर्ण चक्कर के घूर्णन के दौरान हमें तीन बार पहले जैसी आकृति दिखाई देती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इस आकृति में क्रम तीन की घूर्णन सममिति है। अब आप दिए सभी आकारों के लिए सारणी को स्वयं पूरा कीजिए। तो आज हमने देखे रैखिक सममिति और घूर्णन सममिति से संबंधित कुछ और उदाहरण। उदाहरण उदाहरण।